नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको पालक खाने के दस फायदों के बारे में बताऊंगी। पालक हरी पत्तेदार सब्जी में से एक है। भोजन में पालक का उपयोग कई तरीके से किया जाता है। सब्जी के अलावा इसे सूप, जूस और पकौड़े बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट सहित कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो चलिए अब हम एक एक करके पालक के इन दस फायदों को देख लेते हैं। नंबर वन, तनाव से राहत दिलाता है पालक। पालक शरीर को पूरी तरह से तनाव मुक्त रखता है। इसमें जिंक और मैग्नीशियम की ज़बरदस्त मात्रा होती है जो आपको रात में बेहतर नींद लेने में मदद करती है। एक अच्छी नींद आपकी थकी हुई आंखों को भी आराम देती है। नंबर टू, खून की कमी को दूर करता है। पालक में आयरन की मात्रा बहुत अधिक होती है और इसमें मौजूद आयरन शरीर आसानी से सोख लेता है। इसलिए पालक खाने से हीमोग्लोबिन बढ़ता है। खून की कमी से पीड़ित व्यक्तियों को पालक खाने से काफ़ी फायदा होता है। नंबर थ्री, बालों को झड़ने से रोकता है। पालक स्वास्थ्य के लिए नहीं बल्कि बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। जो लोग बाल गिरने की समस्या से परेशान हैं उन्हें पालक को अपने नियमित आहार में शामिल करना चाहिए, क्योंकि पालक शरीर में आयरन की कमी को पूरा करके बालों को गिरने से रोकता है।
नंबर फोर, कील मुहासे दूर करता है पालक। पालक त्वचा को रूखा होने से बचाता है, साथ ही चेहरे की कील मुहासे मिटाने और त्वचा को स्वस्थ रखने में मददगार होता है। पालक व गाजर के रस में थोड़ा सा नींबू का रस मिलाकर पीने से चेहरा सुंदर और कांतिमय होता है।
नंबर फाइव, मोटापा कम करता है। मोटापा कम करने में भी लाभकारी होता है पालक। पालक के रस में गाजर का रस मिलाकर पीने से चर्बी कम होने लगती है या फिर पालक के रस में नींबू का रस मिलाकर पीने से मोटापा दूर होता है। नंबर सिक्स, आँखों के लिए लाभकारी। पालक आँखों के लिए काफ़ी अच्छी होती है। इसके सेवन से आँखों की रोशनी बढ़ती है। ऐसे लोग जो नाइट ब्लाइंडनेस से परेशान हैं उनके लिए पालक किसी चमत्कार से कम नहीं होता। ऐसे लोगों को गाजर व टमाटर के रस में बराबर मात्रा में पालक का जूस मिलाकर लेना चाहिए। नंबर सेवन, सूरज की किरणों से बचाता है। सूरज की अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाने में भी पालक लाभकारी होता है। पालक विटामिन बी में समृद्ध है जो आपकी त्वचा को हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाता है। नंबर एट, एनीमिया से बचाता है। पालक आयरन का बहुत अच्छा स्रोत होता है। पालक के नियमित सेवन से एनीमिया को रोका जा सकता है। यह रेड मीट से बहुत बेहतर है क्योंकि यह बहुत कम कैलोरी प्रदान करता है और फैट और कोलेस्ट्रॉल मुक्त होता है।
नंबर नाइन, इम्यूनिटी बूस्ट करता है पालक। पालक इम्यूनिटी को बूस्ट करने में भी मदद करता है। इसमें विटामिन ए के साथ साथ बीटा कैरोटीन भी भरपूर मात्रा में होता है, जो शरीर में इम्यूनिटी बूस्ट करता है और बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। लगभग आधा कप पालक आपकी एक दिन की विटामिन ए की ज़रूरत को पूरा कर देता है। नंबर टेन, हड्डियों को मजबूत करता है। पालक में विटामिन के भरपूर मात्रा में होता है, जो हड्डियों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। यह हड्डियों के लिए एक आवश्यक प्रोटीन ऑस्टियोकैल्सिन के उत्पाद को भी बढ़ावा देता है और इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं, जो हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।